जब ठोकना होता है तो मैं बात नहीं करता।
jailer फिल्म में rajinikanth के साथ साथ और भी कलाकार हैं, जैसे कि मोहनलाल, जैकी श्रॉफ, शिव राजकुमार, राम्या कृष्णा, tamanna bhatia, सुनील, विनायकन, मिर्ना मेनन, वसंत रवि, नागा बाबू और योगी बाबू। इस फिल्म के जो लेखक और डायरेक्टर है वह नेल्सन दिलीप कुमार जी है और इस फिल्म को जो रेटिंग मिली है वह 2.5 आउट ऑफ 5। चलिए शुरू करते हैं। superstar rajinikanth की फिल्मों का उनके फैंस बेसब्री से इंतजार करते रहते हैं। आज rajinikanth की फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। rajinikanth इस फिल्म में एक ऐसे पिता की भूमिका में हैं जिन्होंने अपने बेटे को सच्चाई के रास्ते पर हमेशा चलने के लिए प्रेरित किया है, लेकिन जब उन्हें लगता है कि उनके बताए रास्ते पर चलने से उनके बेटे को एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी तो उन्हें इस बात का अफसोस भी होता है तो उन्होंने बेटे को गलत शिक्षा दे दी। लेकिन अंत में ऐसे रहस्य से पर्दा उठता है कि मुथुवेल पांडियन का किरदार निभा रहे rajinikanth खुद दंग रह जाते हैं। फिल्म की कहानी, मुथुवेल पांडियन उर्फ मुथु एक सेवानिवृत्त jailer हैं जो अपने परिवार के साथ एक साधारण जीवन जीते हैं। इस फिल्म में rajinikanth ने मुथुवेल पांडियन का किरदार निभाया है। उनका बेटा अर्जुन वसंत रवि एक ईमानदार पुलिस अधिकारी है। अर्जुन वर्मा विनायन के साथ झगड़ा हो जाता है जो भगवान की प्राचीन वस्तुओं और मूर्तियों की तस्करी करता है। अचानक एक दिन अर्जुन लापता हो जाता है। मुथु को पता चलता है कि उसके बेटे की हत्या कर दी गई है। मुथु अपने बेटे के हत्यारों का सुनियोजित ढंग से मर्डर करता है। तभी पता चलता कि उनके बेटे की हत्या नहीं हुई है, बल्कि किसी ने उसे किडनैप करके रखा है। यहां से कहानी में एक नया मोड़ आता है। फिल्म में काफी लंबे समय के बाद rajinikanth एक दमदार किरदार में नजर आए हैं। फिल्म के निर्देशक नेल्सन ने rajinikanth के किरदार को बहुत ही अच्छे तरीके से फिल्म में पेश किया है। इंटरवल से पहले भाग में rajinikanth एक सुलझे हुए शरीफ पिता के किरदार में नजर आते हैं, लेकिन जैसे जैसे फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है उनका खतरनाक रूप दर्शकों के सामने आता है। कहानी में जबरदस्त मोड़ तब आता है जब वह अपनी पत्नी से कहते हैं कि डॉक्टर के सामने मरीज, तुम्हारे सामने शरीफ, दुनिया के सामने गुंडा मवाली, अब ऐसा नहीं होगा, अब एक ही चेहरा होगा। फिल्म में rajinikanth की कॉमेडी टाइमिंग का अच्छा इस्तेमाल किया गया है और योगी बाबू के साथ उनके दृश्यों ने खूब हंसाया। पहले घंटे में डार्क कॉमेडी ने काफी अच्छा काम किया। पूरी फिल्म देखने के बाद इसे मदर इंडिया का आधुनिक वर्जन कह सकते हैं। कहानी की वन लाइन वही है जिसे नए परिवेश में ढाला गया है, लेकिन फिल्म की कहानी बीच-बीच में अपना असर छोड़ देती है। फिल्म की पटकथा भी थोड़ी सी कमजोर है। निर्देशक ने rajinikanth को शानदार तरीके से प्रदर्शित किया, लेकिन उनकी स्क्रिप्ट में पर्याप्त दम नहीं था।
अगर स्क्रिप्ट पर थोड़ा ध्यान देते तो फिल्म और बेहतर हो सकती थी। फिल्म का पहला भाग भावनात्मक रूप से अपनी पकड़ बनाने में कामयाब रहता है, लेकिन फिल्म जिस गति से चलती है, इंटरवल के बाद फिल्म अपनी असर खोने लगती है और दर्शकों को इस बात का एहसास हो जाता है कि इस फिल्म का क्लाइमेक्स भी मदर इंडिया जैसा होने वाला है। हाँ, फिल्म के एक्शन सीन जरूर अपना असर छोड़ते हैं, पर इस फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी इसकी हिंदी में डबिंग है। शुरुआत के सीन में कलाकारों की डबिंग इतनी लाउड की गई है कि सिर दर्द होने लगता है, लेकिन जैसे ही फिल्म में rajinikanth की एंट्री होती है, उनके परफॉर्मेंस को देखकर सिर दर्द गायब भी हो जाता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर कुछ दृश्यों को उभारने में सहायक था। विजय विजय कार्तिक की सिनेमैटोग्राफी अच्छी है। आर निर्मल का संपादन थोड़ा सुस्त है। इंटरवल के बाद के कुछ दृश्यों को एडिट करने की जरूरत थी। संगीतकार अनिरुद्ध रविचंद्र के गीत तू आ दिलरुबा को अगर छोड़ दे तो बाकी गीत कुछ खास असर नहीं छोड़ते हैं। मोहनलाल, जैकी श्रॉफ, शिव राजकुमार जैसे सितारों के कैमियो कहानी का अहम हिस्सा हैं। फिल्म में tamanna bhatia ने काफी निराश किया। वह फिल्म में महज एक शो पीस की तरह नजर आई है। फिल्म के बाकी कलाकारों का परफॉर्मेंस ठीक है। तो भाई लोग, फिल्म का रिव्यू यहीं पर समाप्त होता है। अब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी करना और कमेंट में बताओ कि तुम rajinikanth के कितने बड़े वाले फैन हो। Bye bye.